और ब्रेक के बाद खबरों में आगे बढ़ते हैं। यूपी की बीजेपी सरकार में गर्भवती महिलाओं को सरकारी अस्पतालों में अच्छा और निःशुल्क सुविधा मिले, इसके लिए कई योजनाएँ शुरू की गई हैं। खासकर सरकार महिला अस्पतालों में करोड़ों रुपए बहा रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश के सीतापुर में कुछ कमीशन के चक्कर में गर्भवती महिलाओं की जान के साथ खिलवाड़ भी किया जा रहा है। ये खिलवाड़ गर्भवती महिलाओं के साथ सीतापुर महिला अस्पताल की नर्स और डॉक्टर कर रहे हैं। सीतापुर के महिला जिला अस्पताल में गर्भवती महिला के लिए इस्तेमाल होने वाले लेडी केयर नाम के सेनेटरी पैड अब मेडिकल स्टोर से लेकर चाय की दुकानों, पान के ठेलों पर खुलेआम बिकते दिखाई दे रहे हैं। वो भी सरकारी जिला महिला अस्पताल के गेट के ठीक सामने, लेकिन अस्पताल के जिम्मेदार डॉक्टर और नर्स पूरी तरह से खामोश है। ये वो सेनेटरी पैड हैं जो बेहद ही घटिया रुई से तैयार किए जा रहे हैं और इस पर सुरक्षा को लेकर कोई भी निशान दिखाई नहीं देता। तो लाख कोशिश और दावे सरकार की तरफ से किए जाते हैं, बावजूद इसका कोई खास असर देखने को नहीं मिलता है। बीजेपी सरकार में गर्भवती महिलाओं को सरकारी अस्पतालों से अच्छा और निःशुल्क सुविधा मिले, इसके लिए कई योजनाएँ चलाई जा रही हैं, लेकिन सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर्स, वहां का स्टाफ किस तरह से योजनाओं को धता बता रहा है, इन तस्वीरों में साफ तौर पर देखा जा सकता है। सरकार महिला अस्पतालों में करोड़ों रुपए खर्च करती है, लेकिन उत्तर प्रदेश के सीतापुर में कुछ कमीशन के चक्कर में गर्भवती महिलाओं की जान के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। तो पूरा मामला सीतापुर का है। इस मामले में और अधिक जानकारी के साथ हमारे संवाददाता राहुल अरोड़ा फोन लाइन पर मौजूद हैं। राहुल, राहुल, लाख दावे यहाँ पर सरकार की तरफ से किए जाते हैं, करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं, लेकिन हकीकत कुछ और ही है। जो अधिकारी हैं, जो कर्मचारी हैं, अस्पताल प्रबंधक है, वही सरकारी योजनाओं को पलीता लगाता हुआ नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल, आप एकदम सही कह रही हैं कि सरकार को बुरी तरीके से पलीता लगाया जाएगा। सरकार अरबों रुपए खर्च कर रही है कि महिलाओं की सुरक्षा को लेकर किसी भी प्रकार की कोई लापरवाही ना हो, लेकिन महिला जिला चिकित्सालय के बाहर जो नजारा वीडियो कैमरे में कैद हुआ है बेहद ही शर्मनाक है, बेहद ही गंभीर है। लेकिन बावजूद उसके जब सीएमएस से पूछा गया तो सीएमएस ने अपने आप को बचाते हुए कहा कि मेरे यहाँ अंदर इस तरीके की कोई भी जो लेडी केयर के पैड्स हैं वो नहीं आ रहे हैं सेनेटरी पैड्स, बल्कि हम अंदर से ही देते हैं। लेकिन सीएमएस के झूठ को उजागर करने वाले जब परिवार वालों से पूछा गया तो उनका साफ कहना था कि अंदर से उनको कोई भी सुरक्षा को लेकर कोई भी चीज उनको नहीं दी जाती, जिसकी वजह से वो बाहर इन सब चीजों को खरीदने के लिए मजबूर हो गए। जी।
अधिकारियों से राहुल आपकी बातचीत हुई होगी, इस लापरवाही को लेकर अधिकारी क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं कमीशन का आरोप अस्पताल के कर्मचारी और डॉक्टर्स पर लग रहा है।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से इस सेनेटरी पैड्स की जिला अस्पताल, महिला जिला अस्पताल के बाहर बिक्री हो रही है और आप खुद देख रहे हैं कि चाय के ठेलों पर, पान के ठेलों पर और जो सामने मेडिकल स्टोर्स हैं उन पर इतनी गंदी तरीके के ये जो सेनेटरी पैड्स हैं इनको तैयार किया गया है और, और ये बड़ी ही धड़ल्ले से उस महिला चिकित्सालय में जा रहे हैं, गर्भवती महिलाओं के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। निश्चित तौर पे अगर अधिकारी इन, इनमें रोक टोक नहीं करते, इसका मतलब कहीं ना कहीं उनकी इसके बैकग्राउंड में कमीशन तय है और बड़ी कमीशन तय है। यही वजह है कि वो खामोश हैं। जी।
चलिए, तो अब देखने वाली बात है कि कार्रवाई यहाँ पर कब होती है और कब ऐसी चीजों पर लगाम लग पाती है। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया राहुल इस तमाम जानकारी के लिए।